inverse Laplace transformer का convolution theorem बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है convolution theorem का, ये बहुत पूछा भी जाता है। इसमें देखिए क्या होता है, इसमें जब जो हमारे inverse लाप्लास के दो क्वेश्चन होते हैं वो इंटू में होते हैं, ठीक है, तो तब हम लोग इसका यूज़ करते हैं। इसकी, इसको पहचानेंगे मतलब कि जब वो दो क्वेश्चन का मल्टीप्लिकेशन रहता है उसको हम लोग उसके लिए यूज़ करते हैं, या फिर जब हमको मतलब कि आंशिक हम लोग पार्शियल डिफ्रेंशिएशन करें है ना लाप्लास इनवर्स का, वैसा क्वेश्चन देता है तो उसको हम लोग आराम से इजीली पार्शियल डिफ्रेंशिएशन से कर सकते हैं। लेकिन अगर आपके पेपर में लिख के आता है convolution theorem से करिए इसको, तो हाँ आप इसको convolution theorem से ही करेंगे। और, और आपका जो मतलब क्वेश्चन है बिल्कुल पार्शियल डिफ्रेंशिएशन की तरह जैसे मैंने आपको करवाया था वैसे ही आएगा। तो देखिए हम इसका एक पहला क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। लगा फॉर्मूला होता है इसका। यहाँ पे देखिए हम जब ये एफ एक्स निकालते हैं, लाप्लास इनवर्स करते हैं एफ एक्स का, तो हमारे यहाँ पे आता है एफ टी आता है, ठीक है। और जहाँ यहाँ पे हम लोग ने एफ टी, यहाँ पे टी की प्लेस पे हम लोग ने एक्स रखा है और हमने टी को लिमिट चढ़ाया, ठीक है। यहाँ पे डी एक्स है इसलिए हम लोग यहाँ पे एक्स रखा है। और यहाँ पे जब हम लोग ने जी एक्स किया, जी एस किया है तो यहाँ पे हमारा जी टी आया है और जी टी माइनस एक्स किया है, ठीक है। ये हमारा फॉर्मूला है। और देखिए इस पे हम लोग बेस एक क्वेश्चन लगाएँगे। जैसे हमारा क्वेश्चन है one upon S minus two S minus three, ठीक है। ये वाला क्वेश्चन आपको मतलब इजीली आप पार्शियल डिफ्रेंशिएशन से कर सकते हैं और ऐसे भी कर सकते हैं, आ जाएगा। लेकिन हम लोगों को ये convolution theorem से इसमें कह रहा है कि convolution theorem से करिए, तो हम लोग इसको convolution theorem से ही करेंगे। तो हम लोग इसको पहले अलग अलग करके करते हैं। देखिए हम लोग इसको मानते हैं कि ये हमारा एफ टी है, मतलब एफ एक्स है, और ये हमारा एफ टी जी जी एक्स है, ठीक है। तो हम लोग पहले निकालते हैं एफ एस अभी लाप्लास इनवर्स, ठीक है। तो यहाँ हमारा लाप्लास इनवर्स आएगा one upon S minus two का, इसका हम लोग करेंगे तो ई की पावर में टू टी, और जब एफ इसका करेंगे जी एक्स का तो हमारा आएगा Laplace inverse one upon S minus three E की पावर में थ्री टी, ये आएगा। और यही तो हमारा है, ये हमारा एफ टी है और ये हमारा जी टी है, ठीक है, ये हमारा जी टी। और हमारा कन्वोल्यूशन का प्रमेय क्या है, देखिए convolution theorem से क्या है, हमारे दो फ़ंक्शन इंटू में होना चाहिए, जैसे कि ये है दो फ़ंक्शन इंटू में होना चाहिए, तो हमारा यहाँ पे दो फ़ंक्शन इंटू में है। देखिए Laplace inverse one upon S minus S minus two और एस माइनस थ्री, तो ये दो फ़ंक्शन हमारे मल्टीप्लिकेशन में है, ठीक है। अब देखिए ये वाला हम लोग रखते थे फॉर्मूला, तो हमारा क्या है जी जी टी और एफ़ टी एफ़ टी, ठीक है। तो फ़ंक्शन हमारा ज़ीरो से टी और यहाँ पे एफ़ एक्स, एफ़ एक्स क्या है हमारा ई की पावर में टू टी, तो ई की पावर में टू और टी की प्लेस में हमारा एक्स, और जी टी के प्लेस पे क्या होगा हमारा, हमारा ई की पावर में थ्री टी है तो थ्री सॉरी ई की पावर में थ्री और टी के प्लेस पे है हमारा टी माइनस का एक्स, ठीक है, ये हमारा डी एक्स। अब हम लोग इसको ही सॉल्व करेंगे। देखिए अब हम लोग इसी को सॉल्व करना है, तो ज़ीरो से टी और ई की पावर में टू एक्स इंटू ई की पावर में थ्री टी और फिर यहीं पे होगा हमारा ई की पावर में माइनस का थ्री एक्स, ये हम लोग का हो सकता है, ठीक है। इसी को हम लोग सॉल्व कर रहे हैं ज़ीरो से टी और ये देखिए ये हमारा ये माइनस हो जाएगा तो हमारा यहाँ पे ई की पावर में थ्री टी ऐसे ही रहेगा, लेकिन यहाँ पे ई की पावर में माइनस एक्स हो सकता है, जब इंटू की चीजें होती है तो जुड़ता है, जुड़ता है तो ये हमारा माइनस था तो इसलिए माइनस हो गया, ठीक है। और इसका हम लोग इंटीग्रल कर देंगे, ई की पावर में थ्री टी बाहर आ जाएगा, यहाँ पे होगा ई की पावर में माइनस एक्स अपॉन का माइनस वन आएगा, तो यहाँ पे यहाँ पे टी ज़ीरो से टी है वैल्यू, यहाँ पे हमारा हो जाएगा माइनस का ई की पावर में थ्री टी और यहाँ पे रखेंगे ई की पावर में माइनस का टी माइनस ई की पावर में माइनस का ज़ीरो। इसका अंदर हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे तो ई की पावर में थ्री टी, सॉरी यहाँ पे नहीं ये माइनस है, इंटू की ई की पावर में माइनस टी, यहाँ पे माइनस का इंटू होगा तो प्लस, ये इसकी वैल्यू हमारी वन हो जाएगी, ठीक है। ई की पावर में ज़ीरो होता है तो इसकी वैल्यू हमारी वन होती है, तो यहाँ पे आ जाएगा ई की पावर में थ्री टी। अब देखिए यहाँ पे हमारा ई की पावर में थ्री टी आगे लिख ले रहे हैं, प्लस का है, अरेंज करना है आप चाहे जैसे लिखे, इसको माइनस कर देंगे तो यहाँ पे माइनस की ई की पावर में टू टी, ये हमारा आंसर आएगा, ये हमारा आंसर आएगा इसका Laplace inverse one upon S minus two S minus three का convolution theorem से यही हमारा आंसर होगा। एक और क्वेश्चन हम लोग देखते हैं convolution theorem का।
देखिए हमारा दूसरा क्वेश्चन है, इसको भी हम लोग एज it is इसी तरह करेंगे। पहले हम लोग इसको हम लोग देखिए पार्शियल डिफ्रेंशिएशन से भी कर सकते हैं, लेकिन हम लोग इसको उससे नहीं करेंगे, क्योंकि ये क्वेश्चन में लिखा है कि convolution theorem से इसको सॉल्व कीजिए। तो हम लोग convolution theorem से ही इसे करेंगे। तो पहले हम लोग निकालेंगे एफ़ ऑफ़ एक्स निकालेंगे, यानी कि लाप्लास इनवर्स हम लोग इसका करेंगे। यानी कि हम करेंगे Laplace inverse one upon p minus two का। इसका करेंगे तो हमारा आएगा ई की पावर में टू टी, यही हमारा होगा एफ़ की पावर में, सॉरी हाँ एफ़ की एफ़ टी होगा ये हमारा, ठीक है, ये हमारा एफ़ टी आएगा। और यही लाप्लास इनवर्स हम लोग करेंगे जी एस का, ठीक है, इसको हम लोगों ने जी माना है तो Laplace inverse one upon p square plus one इसका करेंगे तो हमारा आएगा हमारा आएगा साइन टी साइन टी आएगा जो कि हमारा जी टी है। ठीक है, अब कन्वोल्यूशन की जो हमारा फॉर्मूला है वो हम लोग convolution theorem को अप्लाई करेंगे। ठीक है, convolution theorem से। अब देखिए हमारा क्या है, Laplace inverse one upon p minus two और पी स्क्वायर प्लस वन ये है। इसका हम लोग करेंगे तो हमारा ए, क्या फॉर्मूला था, ज़ीरो से टी था और यहाँ था ई की पावर यानी जो हमारा एफ़ टी था टी की जगह पे एक्स तो टू एक्स और फिर जी की जगह पे जो था फ़ंक्शन तो साइन और टी की प्लेस में हमारा t minus x d x यही था फॉर्मूला, यही हम लोग अप्लाई कर।